फ्रेंड्स, अगर डिवीजन ब्रायोफाइटा की बात करें तो डिवीजन ब्रायोफाइटा में तीन क्लासेस आती हैं। जो फर्स्ट क्लास आती है उसे बोलते हैं हिपैटिकोप्सिडा, लिवर बर्ड्स या फिर हिपैटिकोप्सिडा या फिर लिवर बर्ड्स। दूसरी आती है जिसे हम बोलते हैं एंथोसिरोटॉप्सिडा, और एंथोसिरो, एंथोसिरोटॉप्सिडा को हम हॉर्न बर्ड भी बोलते हैं। And third one is called Bryopsida, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप bryopsida की बात करें तो bryopsida के केस में क्या होता है, देखते हैं एक एक पॉइंट को। ये है bryopsida लास्ट क्लास। ये क्या है? ब्रायोफाइटा की जो लास्ट क्लास है इसे bryopsida बोलते हैं। Bryopsida को mosses या फिर musci भी बोलते हैं, इसको musci प्रोनाउंसिएट करते हैं। Bryopsida की अगर हम बात करें तो ब्रायोफाइटा का सबसे बड़ा क्लास है ये, यानी कि हिपेटिकोप्सिडा और एंथोसिरोटॉप्सिडा से बड़ी क्लास है bryopsida. क्लियर है ना? इसके बाद अगर आप देखें इसमें तो 660 genera हैं और कुल मिलाकर 14,500 स्पीसीज होती हैं। तो ब्रायोफाइटा की अदर दो क्लासेस के कंपैरिजन में यहाँ पर स्पीसीज का नंबर काफी ज्यादा है। एक चीज और, इनका अपीयरेंस कुछ-कुछ प्लांट के जैसा भी आने लग जाता है कुछ-कुछ हद तक। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग के जो ब्रायोफाइट्स हैं वो लैंड के लिए बहुत ज्यादा अडॉप्टेड नहीं थे, थे तो इन्हें एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम भी कहा जाता है, ब्रायोफाइटा को पता है, लेकिन लिवर बर्ड्स और, और जो हॉर्न बर्ड होते हैं उनके कंपैरिजन में ये बेटर अडॉप्टेड होती है किसके लिए? टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के लिए, फिर टेरेस्ट्रियल लाइफ के लिए। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं general characters. What are the general characters? Simply समझिए, सबसे पहले इसके जो गैमेटोफाइट है, अभी तक अगर हम पीछे की क्लासेस की बात करें तो गैमेटोफाइट एक ही स्टेज में हुआ करता था, जहां पर थैलस, थैलस लाइक बॉडी होती थी, <coughs> सॉरी, जहां पर थैलस लाइक बॉडी होती थी और वो या तो डिफरेंशिएटेड या अनडिफरेंशिएटेड हुआ करती थी। फोटोसिंथेटिक और स्टोरेज, स्टोरेज रीजन में इनकी बात हम पीछे कर चुके हैं। यहां पर गैमेटोफाइट दो स्टेज शो करता है, एक तो protonema स्टेज और एक दूसरी लीफी स्टेज शो करता है। अगर आप protonema स्टेज की बात करें तो जैसे <coughs> सॉरी, जैसे वहां साइक्लिक सिस्टम चलता है वैसे यहां भी चलेगा। स्पोरोफाइट से स्पोर रिलीज होता है और spore direct thallus, proper thallus नहीं बनाता है, ये बनाता है protonema. क्या बनाता है? protonema. ये जो स्ट्रक्चर बनता है ये protonema कहलाता है। protonema में क्या होता है? ये प्रोस्टेट, क्रीपिंग और ग्रीन स्ट्रक्चर होता है, ब्रांच्ड भी होता है, फिलामेंटस होता है। आप इसको देख सकते हैं, ठीक है ना।
<coughs> सॉरी, तो ये एक्चुअल में किससे डेवलप हुआ? स्पोर से डेवलप हुआ है। स्पोर हैप्लॉइड होता है तो जो protonema है वो कैसा होगा? protonema डेफिनेटली हैप्लॉइड होगा। protonema बाद में, पहले protonema स्टेज हो गई गैमेटोफाइट की, तो protonema किसकी स्टेज है? गैमेटोफाइट की है। और protonema से उसके बाद क्या बनता है? गैमेटोफाइट बनता है, जैसे यहां पर गैमेटोफोर बोल दिया गया है। तो protonema के ऊपर लीव्स लाइक डेवलप हो जाती है, इसे हम लीफी स्टेज बोलते हैं। तो सेकेंड स्टेज है जिसे हम क्या बोलते हैं? लीफी स्टेज, या फिर इसे गैमेटोफोर भी बोलते हैं, क्योंकि इसके ऊपर गैमेट बियर करने वाले स्ट्रक्चर होंगे। फोर या फेरस मतलब बियरिंग होता है और गैमेटो मतलब गैमीट, तो गैमीट बियर करने वाले स्ट्रक्चर डेवलप होंगे। तो यानी कि जो ये स्ट्रक्चर यहां पर दिखाया गया है ये लीफी स्टेज है इसकी। क्लियर है ना? तो ये लीफी स्टेज है और इसी पर क्या लगने वाले हैं, इसी के ऊपर एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम ओवरऑल डेवलप होने वाले हैं। ये बात मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। तो जो लीफी स्टेज होती है, an erect cylindrical shoot with persistent leaves, जिसके ऊपर परसिस्टेंट लीव्स जैसी लगी होती हैं और इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, सेक्स ऑर्गन्स भी इसी के ऊपर डेवलप होते हैं। आगे के पार्ट को अगर हम देखें तो, तो जो मेन एक्सिस गैमेटोफोर की होती है वो ब्रांच्ड भी हो सकती है और अनब्रांच्ड भी हो सकती है। इसके बाद लीव्स की अगर बात करें तो लीव्स सिंपल होती है। जैसे ये मैंने एक लीफ की इमेज यहाँ पे पुट की है, माइन्यूट यानी कि काफी छोटी, यानी कि जो लीफी स्टेज दिखाई देती है ना, कौन सी स्टेज? लीफी स्टेज। इस लीफी स्टेज पे काफी छोटी सी लीफ दिखाई देती है, माइन्यूट। सेसाइल, सेसाइल का मीनिंग क्या होता है? जैसे हम अगर आपको एक स्टेम दिखाएं और स्टेम पर डायरेक्ट ऐसे लीफ लगी हुई है तो this leaf is sessile. वहीं पर ये स्टेम है और यहां पर एक छोटा सा पेटियोल लाइक स्ट्रक्चर है, फिर ये लीफ लगी हुई है, तो ये सेसाइल नहीं होती है, पेटियोलेट होती है। यहां पर इस स्ट्रक्चर को हम पेटियोल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पेटियोल। तो जब पेटियोल एब्सेंट होता है और लीफ डायरेक्ट अटैच होती है स्टेम के साथ में तो उसको सेसाइल बोलते हैं। तो ये लीफ सेसाइल होती है, यहाँ पर इस केस में देखी जाती हैं। और इनके बीच में क्या होती है? मिडरिब होती है। जैसे आप नॉर्मली लीव्स को देखें तो लीफ के बीच में एक कंडक्टिंग टिश्यू की रिब टाइप की होती है जो कि वाटर और अदर सब्सटेंसेस को लाती है, यहाँ पर कैरी करती है। तो यहाँ पर भी मिडरिब की प्रेजेंस देखने को मिलती है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये जो लीफ होती है ना, ये केवल वन सेल थिक होती है, मल्टी सेल्स नहीं है। जब सब इसकी थिकनेस अगर आप इसका ट्रांसफर इस तरीके से सेक्शन कट करें और सेक्शन कट करने के बाद उसको अगर आप देखेंगे माइक्रोस्कोप में तो दिखाई देगा कि सिंगल सेल की थिकनेस यहाँ पर होती है। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं।
लीफी स्टेज में जो स्टेम टाइप का स्ट्रक्चर इसका दिखाई देता है, तो एक्सिस है या जो स्टेम लाइक एक्सिस होती है, उस एक्सिस का जो टिश्यू होता है वो दो पार्ट में डिफरेंशिएटेड होता है। जो अंदर का टिश्यू है ना, ये कंडक्टिंग टिश्यू होता है। देखो यहां पर एक चीज तो समझिए, जाइलम और फ्लोएम नहीं है, जाइलम और फ्लोएम नहीं है, लेकिन इन सेल्स का नेचर कुछ कंडक्टिंग टाइप का होता है। तो सेंटर में कंडक्टिंग टिश्यू होता है और बाहर की तरफ नॉर्मली सेल्स होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, पेरीफेरल कॉर्टेक्स। क्या बोलते हैं? Peripheral cortex. तो स्टेम दो ही पार्ट में डिफरेंशिएट होती है, कंडक्टिंग टिश्यू में और पेरीफेरल कॉर्टेक्स में। नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ जो राइजोइड्स होते हैं, पहला पॉइंट आपने पहले जहां राइजोइड्स पढ़ रखा है हेपेटिक ऑप्सिडा में, एंथोसिरोटॉप्सिडा में, वहां यूनिसेलुलर राइजोइड्स थे। लेकिन जब आप bryopsida की बात करते हो तो मल्टी सेलुलर राइजोइड्स होते हैं। एक नंबर का कंपटीशन का क्वेश्चन यहां से बनता है। राइजोइड्स ब्रांच्ड भी होते हैं और इनके जो सेप्टा होते हैं वो ऑब्लिक होते हैं। जैसे अगर हम ऐसे देखें, ये है राइजोइड, तो इसके सेप्टा कैसे इस तरीके से ऑब्लिक टाइप से मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? ऑब्लिक टाइप के सेप्टा। क्लियर है ना? तो सेप्टा ऑब्लिक होते हैं और मल्टीसेलुलर, ये पॉइंट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रांच्ड भी होते हैं। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में क्या होता है? फ्रेगमेंटेशन के थ्रू या फिर गैमी, जो गैमी मार्केंसिया में मिलती है उस टाइप के गैमी के फॉर्मेशन के थ्रू, या फिर जो इनके लीफी जो एपाइसेस होते हैं protonema वगैरह के, या लीफी स्टेज में जो एपाइसेस देखते हैं, एंटीरियर पार्ट जो होते हैं इनकी ब्रांचेस के, तो वो एंटीरियर पार्ट परसिस्टेंट होते हैं और डेड एंड डिके बाद में जब अलग हो जाते हैं तो एक न्यू प्लांट को बना लेते हैं। नेक्स्ट आता है कि जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं ना, वो ग्रुप में होते हैं, सिंगल नहीं होता। जैसे एक एंथ्रीडियम है, एक आर्चिगोनियम है, ऐसा नहीं होगा, पूरा ग्रुप होता है एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम का। क्लियर है ना? और ये मेनली एपाइसेस, जो ब्रांचेस के एपाइसेस होते हैं, यानी कि ब्रांचेस के टॉप पार्ट्स होते हैं, वहां पर देखने को मिलते हैं। कुछ स्पीसीज डायोसियस यानी कि यूनिसेक्सुअल होती हैं, कुछ स्पीसीज कैसी होती हैं यूनिसेक्सुअल, और कुछ स्पीसीज कैसी होती हैं मोनोसियस मींस बाइसेक्सुअल। कैसी होती हैं? बाइसेक्सुअल। नेक्स्ट पार्ट की अगर हम बात करें तो जो इनके एंथ्रीडिया होते हैं ये क्लब शेप्ड होते हैं। देखिए पहले तो ग्रुप में लगे होते हैं, जैसे आप इस पार्ट को अगर आप देखें तो यहां पर एक दो तीन चार कई एंथ्रीडिया लगे हुए हैं। तो एंथ्रीडिया ग्रुप में होते हैं। पीछे भी आपको यही पढ़ाया था कि सेक्स ऑर्गन कैसे होते हैं, ग्रुप में होते हैं, इंडिविजुअल नहीं होता है। ऐसे आर्चिगोनियम भी ग्रुप में ही आपको मिलेंगी। और जो एंथ्रीडिया है वो कैसा होता है, इसका जो एंथ्रीडियम है वो क्लब शेप्ड है। इसका कैसा स्ट्रक्चर है, क्लब शेप टाइप स्ट्रक्चर है। एक पॉइंट और आता है इसके साथ में, जो इसकी <coughs> सॉरी, जो इसकी जैकेट होती है, ये जो बाहर वाली जैकेट है ये सिंगल सेल्ड थिक होती है। तो ये पॉइंट यहाँ पर मेंशन है कि जैकेट जो होती है वो एंथ्रीडियम की सिंगल सेल्ड थिक होती है। अगर हम मेल गैमेट की बात करें तो मेल गैमेट क्या होता है, एंथेरोजॉइड होता है, और इस एंथेरोजॉइड ये सर्कुलर टाइप का घूमा हुआ जैसा होता है और दो फ्लैजेला होते हैं, तो बाई फ्लैजेलेट होता है। वही लिखा है यहाँ पर, जो मेल गैमेट है उसे एंथेरोजॉइड बोलते हैं, ये बाईफ्लैजेलेट होता है और कैसा होता है, स्पाइरली कॉइल्ड, जैसा आपने अभी देखा कुछ इस टाइप की कंडीशन थी मेल गैमेट की, ठीक है ना। तो इस टाइप की कंडीशन होती है एंथेरोजॉइड या फिर जिसको हम मेल गैमेट भी बोलते हैं। ऐसे ही देखिए आर्चिगोनिया, एक दो तीन चार, कई आर्चिगोनिया दिखाई गई हैं। तो आर्चिगोनिया भी ग्रुप में रहती हैं और मेनली स्टाक छोटा सा नीचे प्रेजेंट होता है, तो इनको स्टाक्ड आर्चिगोनिया की कैटेगरी में रखेंगे। जब आप बात करेंगे स्पोरोफाइट की, तो यहाँ जो स्पोरोफाइट होता है bryopsida में, वो काफी, उसमें सीटा काफी एलोंगेटेड होता है। कैसा होता है, सीटा काफी एलोंगेटेड होता है। और स्पोरोफाइट के तीन पार्ट होते हैं। बेस में रहेगा वो क्या होगा, फुट होगा, क्या होगा, फुट होगा, मिडिल पार्ट सीटा है एंड टॉप पार्ट कैप्सूल होता है। यहां पर यह बताया जाता है कि सीटा के काफी एलोंगेटेड होने का रीजन यह है कि कैप्सूल काफी हाइट तक ऊपर पहुंच जाता है। फिर जब कैप्सूल बस्ट होता है या रैप्चर होता है तो स्पोर्स काफी दूर दूर तक गिरते हैं। फिर स्पोर्स से जो protonema डेवलप होगा वो protonema काफी दूर दूर तक स्पोर्स स्प्रेड हो जाते हैं। तो वो चीज यहां पर इन्होंने कहने की कोशिश की है। नेक्स्ट पार्ट आता है कैप्सूल के ऊपर कुछ टीथ लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे आप यहां देखें कैप्सूल के टॉप में, तो जो टीथ लाइक स्ट्रक्चर इनको पेरिस्टोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पेरिस्टोम बोलते हैं। और जो कि जो स्पोर्स डेवलप होते हैं इसके अंदर, स्पोरोफाइट के कैप्सूल के अंदर जो स्पोर्स डेवलप होते हैं उनके डिस्पर्सल में रोल प्ले करते हैं। तो पेरिस्टोम कहाँ होते हैं, पेरिस्टोम जो कैप्सूल का माउथ होता है ना, वहां पर प्रेजेंट होते हैं और स्पोर्स के डिस्पर्सल में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट पार्ट अगर हम देखें, स्पोर से लास्ट में क्या बनता है, स्पोर से बनता है protonema, और protonema बाद में और ग्रो करके क्या बना लेता है, लीफी स्टेज शो करता है। तो आप यहां पर एक बार देख लीजिए फिर से कि जैसे ये कैप्सूल वर्स्ट हुआ तो कैप्सूल जब रैप्चर होगा तो कैप्सूल से स्पोर्स रिलीज होंगे, ये स्पोर का जर्मिनेशन होगा और जर्मिनेशन से स्पोर क्या बनाएगा, protonema बनाएगा, जो कि ब्रांच्ड प्रोस्टेट क्रीपिंग टाइप का स्ट्रक्चर दिखाई देता है। फिर protonema डेवलप होकर के डेवलप होता है और डेवलप होकर के एक लीफी स्टेज शो करता है। यहाँ लीफी स्टेज दिखाई गई है। इस पर क्या-क्या होते हैं, ग्रुप में antheridium as well as archegonium देखने को मिलते हैं। क्लियर है ना, ग्रुप में देखने को मिलते हैं। एंथ्रीडियम क्लब शेप्ड होता है जिसके ऊपर सिंगल जैकेट की लेयर देखने को मिलती है। अल्टीमेटली जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तो क्या डेवलप होगा, स्पोरोफाइट डेवलप होगा गैमेटोफाइट के ऊपर। तो ये गैमेटोफाइट है जिसके ऊपर स्पोरोफाइट डेवलप हुआ है। तो बेस हो गया फुट, मिडिल पार्ट हो गया सीटा एंड टॉप पार्ट ये हो गया कैप्सूल। कैप्सूल के ऊपर जो कैप्सूल का माउथ होता है उसमें पेरिस्टोम्स होते हैं, टीथ लाइक स्ट्रक्चर, और जो कि स्पोर्स के डिस्पर्सन में रोल प्ले करते हैं। स्पोर्स डिस्पर्स होने के बाद फिर क्या करते हैं, स्पोर्स जर्मिनेट करते हैं और जर्मिनेट करके फिर से क्या बना लेते हैं, protonema बना।